Welcome to my YouTube channel a ray of knowledge by C S K. दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से मौर्य साम्राज्य के प्रशासनिक व्यवस्था को देखने जा रहे हैं। अगर आप हमारे पिछले वाले वीडियो नहीं देखे हैं तो आप जा कर के देख सकते हैं, जहां की मौर्य साम्राज्य से रिलेटेड तीन वीडियो डाल दिया गया है, जिसमें मुश्किल से दस मिनट बारह मिनट का वीडियो है, जिसमें चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक, फिर ये जो बिंदुसार है उनके बारे में बताया गया है। साथ ही साथ यहाँ एक सुव्यवस्थित ढंग से बताया गया है, जो कि आपको एग्ज़ाम के दृष्टि से बेहद ही महत्वपूर्ण है। आप उस वीडियो को जा कर के देख सकते हैं। दोस्तों, आज हम मुख्य रूप से पढ़ेंगे कि प्रशासनिक व्यवस्था यहाँ की कैसी थी। तो इनमें अगर हम देखते हैं तो आप लोगों को पता होगा कि यह जो है ज़्यादातर जैसे अशोक के शिलालेख मिले हैं तो उनसे उस समय का जो प्रशासनिक व्यवस्था है उसके बारे में मिलता है ये जानकारी। साथ ही साथ वहाँ के जो साहित्य थे, कैसा मतलब व्यवहार था, समाज कैसा था, उन सब के बारे में जानकारी मिलती है। मुख्य रूप से चाणक्य के द्वारा लिखा गया अर्थशास्त्र और इंडिका, साथ ही अलग-अलग विद्वानों के द्वारा जो भी मतलब उल्लेख किया गया है उन सब के बारे में बताता है कि मौर्य समाज साम्राज्य का प्रशासनिक व्यवस्था कैसी थी। आपको बता दें दोस्तों कि ये इंडिका जो है मेगास्थनीज के द्वारा लिखा गया था। अब देखिए, इस समय में क्या था कि एक सम्राट हुआ करता था जो मगध का सम्राट था। अब एक मगध, इसके पांच प्रांत थे। मगध का जो साम्राज्य जितना विस्तार था, आप जा कर के पिछले वीडियो में मैप के माध्यम से देख सकते हैं कि अशोक के समय तक जो है इस साम्राज्य का विस्तार कहाँ से कहाँ तक हो चुका था। अब वो जो साम्राज्य इतना बड़ा था तो उसको पांच प्रांतों में बांट दिया गया था। अब इन पांच प्रांतों की प्रशासनिक व्यवस्था कैसी होती थी उनके बारे में हम पढ़ेंगे। आप लोगों को पता ही है कि अशोक जो है राजा बनने से पहले अवंती का रा-, राज्यपाल के रूप में काम किया करता था। दोस्तों, सम्राट के जो सहायता के लिए कुछ बनाए गए थे ये मंत्री परिषद, उनमें सदस्यों की संख्या 12, 16 और 20 के आसपास हुआ करती थी। अब इन जो ये जो सदस्य हैं इन सब का एक परीक्षण द्वारा पास किया जाता था। उपधा परीक्षण इन लोग का होता था, जिसके तहत ये जो योग्य होता था उसको व्यवस्था सौंपी जाती थी, उसको कोई पद सौंपा जाता था। अगर आप लोगों को ये याद रखना हो तो आप याद रखिएगा, कोई भी उपाधि के लिए उस समय मौर्य साम्राज्य में क्या होता था, उपधा परीक्षण होता था। तो उपाधि से उपधा याद रखिएगा, तो इससे आपको समझ याद करने में आसानी होगी। देखिए, यहाँ जो है एक शीर्षस्थ अधिकारी होता था, कोई भी पद पे एक अधिकारी होता था, जिस तरह मतलब आप करेंट से इसको रिलेट कर सकते हैं। जैसे कोई भी थल सेना का एक अध्यक्ष होता है, जल सेना का एक अध्यक्ष होता है, मतलब हर डिपार्टमेंट का एक अध्यक्ष होता है। उसके बाद भी एक मंत्री मंत्रालय होता है। तो ये सब उस समय है का था। तो इसमें क्या था कि कोई भी शीर्षस्थ अधिकारी जो था उसको तीर्थ या महामात्र कहते थे। अब देखिए यहाँ प्रांत या चक्र जो मौर्य साम्राज्य पांच भागों में बटा हुआ था उसको प्रांत या चक्र कहते थे। और इसका जो राज्यपाल होता था उसको कुमार, अर्यपुत्र या राष्ट्रिक कहते थे। कोई भी प्रांत का जो राज्यपाल होता था उसको कुमार कहते थे या अर्यपुत्र कहते थे, फिर राष्ट्रिक कुछ भी कहते थे। अब देखिए दोस्तों, विषय जो है विषयपति के अधीन होता था, जबकि ग्राम जो है ग्रामिक के अधीन होता था। ये प्रांत जो है, पांचों प्रांत जो है यह भी बटा हुआ था ग्राम में, विषय में। तो जिसमें ग्राम है तो ग्राम का जो मुख्य प्रशासनिक व्यवस्था जो संभालता था उसको ग्रामिक कहते थे, जबकि विषय का विषयपति संभालता था। अब देखिए दस ग्रामों का शासन जो है उस गोप के हाथों में होता था। गोप को जो है दस ग्रामों का शासन संभालना होता था। यहाँ का जो जब हम टैक्स की बात करें तो यहाँ बिक्री कर एक बटा दस था, एक बटा दस बिक्री कर था, दसवां भाग। अगर कोई मना कर रहा है इसको देने से तो उस स्थिति में उसको मृत्युदंड दिया जाता था। यहाँ मौर्य साम्राज्य के समय पर चर जो है जासूस को कहा जाता था, जासूस को चर कहा जाता था। ये जो है सम्राट के एक गुप्तचर के रूप में अलग-अलग प्रांतों में कार्यरत थे, जो अलग-अलग प्रांतों से समाचार ला करके सम्राट को बताते थे। अब देखिए एग्रोनोमाई जो है, यहाँ मार्ग निर्माण का जो अधिकारी होता था उसको एग्रोनोमाई कहा जाता था। नायक जो है सेना का नेतृत्व करने वाले को नायक कहा जाता था, जबकि राजूक न्यायाधीश को कहा जाता था राजूक। सीता भूमि को याद रखिएगा दोस्तों, सरकारी भूमि को सीता भूमि कहते थे। इस चीज़ को याद रखिएगा गौर से कि सीता भूमि किसको बोलते थे, सरकारी भूमि को सीता भूमि। और दूसरा जो है, जो बिना वर्षा के अच्छी खेती होती थी जिस भूमि में, उस भूमि को अदेव मात्रिक के रूप में जाना जाता था। दो भूमि याद रखिएगा, सीता भूमि जो सरकारी भूमि होती थी, अदेव मात्रिक जो है वो बिना वर्षा की अच्छी खेती वाले भूमि को अदेव मात्रिक कहते थे। रूप जीवा जो है, जो औरत अगर स्वतंत्र वेश्यावृत्ति अपना लेती थी तो उसको रूप जीवा के नाम से जाना जाता था। अब देखिए दोस्तों, यहाँ हुआ था क्या कि जब मौर्य साम्राज्य का अशोक तक बहुत ही प्रतापी राजा रहा था, तो जिसके कारण अशोक तक पढ़ा जाता है। वास्तव में अगर आप गौर से देखें तो अशोक के बारे में हम इसीलिए पढ़ते हैं क्योंकि कलिंग के युद्ध के बाद से जब उसका हृदय परिवर्तन हो गया तो उसके बाद से क्या होने लगा कि वो जो भी अच्छाइयाँ की, उसमें स्तंभ लेख था, शिलालेख था, जो कि पिछले वाले वीडियो में आपको अच्छी तरह से मिल जाएगा, आप जा कर के वहाँ देख ले अशोक के बारे में। तो इन सब में जो है वो शांति का प्रचार किए थे, धर्म की स्थापना, जैसे बौद्ध धर्म को वो ज़्यादा जोर देते थे। कहने का मतलब किसी को ज़बरदस्ती तो थोपे नहीं थे कभी, लेकिन संघमित्रा और वो अपना पुत्र जो है उन दोनों को, महेंद्र और संघमित्रा, इन दोनों को श्रीलंका भेजे थे। साथ ही साथ ही ये अपने समय में बौद्ध धर्म का खूब प्रचार प्रसार किए थे, लेकिन किसी भी धर्म से इनको कोई आपत्ति नहीं थी। यह जो है धर्मों के प्रति सहिष्णु थे, मतलब सभी धर्मों को यह एक समान देखते थे। अब देखिए, जब इसका वंश आगे की ओर बढ़ा तो एक बृहद्रथ जो है, बृहद्रथ ये जब शासक बने, बृहद्रथ जब शासक बने तो इन्होंने एक गलती कर दी क्या कि यह जो है पुष्यमित्र शुंग को जब सेनापति चुना तो लगभग सभी पावर इसको दे दिया गया। अब सब पावर जब एक ही को दे दिया गया, जहाँ यहाँ क्या था कि एक महामात्र होता था, महामात्र से ऊपर अमात्य होता था और महामात्र के अंडर सब कार्य देख रेख होते थे और उसके बाद महामात्र का भी देख रेख अमात्य करता था। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ क्या था कि बृहद्रथ जो है पुष्यमित्र शुंग को सारा पावर दे दिया था। यही कारण है कि आगे चल कर के पुष्यमित्र जो है क्या कर दिया, एक सौ पचासी बीसी में इसके मृत्यु के बाद शुंग वंश की स्थापना कर दी। तो याद रखिएगा दोस्तों, इसका अंतिम शासक मौर्य साम्राज्य का बृहद्रथ था और शुंग वंश के संस्थापक पुष्यमित्र शुंग थे, जो कि बृहद्रथ का ही सेनापति था। तो धन्यवाद दोस्तों, आप हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबा लें ताकि हमारे नए वीडियो का लिंक जो है आपको जल्द तक जल्द प्राप्त हो सके। धन्यवाद।